सबके मन में होता है कि ड्यूरिंग द एग्जाम्स हम कॉन्फिडेंस कैसे गेन करें। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन लाइक अगर मैं पूछता हूँ कई बच्चों से कि एक अगर मुझे लाइक you know मुझे पूना से गोवा अगर कार से जाना है तो मैं कैसे कॉन्फिडेंटली कार चला सकता हूँ? ऑब्वियसली आप एक ही चीज़ बोलेंगे कि सर आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उतनी अच्छी कार चला सकते हैं। तो सिंपल सी चीज़ है, if you really want to gain confidence during exam time, simple, इतना सिंपल है ना, सिर्फ आपको वही चीज लाइक पढ़ाई करनी है। जितना ज्यादा आप पढ़ाई करते जाएंगे आप कॉन्फिडेंस गेन करते जाएंगे। अच्छा, एक और चीज, कॉन्फिडेंस लूज क्यों होता है एग्जाम के टाइम पे? मैं लाइक, मैं भी सीएस का स्टूडेंट रह चुका हूँ, तो एग्जाम के टाइम पे ना कॉन्फिडेंस कैसे जाता है उसके ऊपर मैं आपको थोड़ा सा एक ज्ञान देता हूँ। तो मान लीजिए मेरे हाथ में अभी, मान लीजिए I have this book in my hand, और आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, ठीक है। आपने एक पेज पढ़ा, दो पेज पढ़ा, और फिर आप सोचते हैं अरे बाप रे यार ये चीज़ तो मैंने ज़िंदगी में कभी पढ़ी नहीं, लाइक ये चीज़ तो मुझे बन ही रही है। और देखो पहला नेगेटिव थॉट स्ट्राइक हुआ कि यार ये चीज़ टफ है, मुझे नहीं बन रही है। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप ना दूसरा काम, आप सीधे पूरी पूरी जो पूरी आपके नोट्स हैं या पूरे मॉड्यूल है आप उसको पूरा खोल के देखोगे, and then you will think कि यार इतना सारा है, मैं कैसे करने वाला हूँ। एंड then you know फिर आप बुक ही बंद कर दोगे, फिर आप 15-20 मिनट के लिए ऐसे होके बैठ जाओगे, एंड then you know पूरी नेगेटिविटी, मतलब एक नेगेटिव थॉट ना एक गेहूं के बीज की तरह होता है। गेहूं के बीज को अपन ने अगर जमीन में डाल दिया, क्या होता है, उससे हजार गेहूं के लाइक you know बीज आ जाते हैं। तो एक नेगेटिव थॉट अगर मन में आता है तो वहां से you know you get multiple negative thoughts. सही बोल रहा हूं कि नहीं मैं वो बोल रहा हूं, मैं आप बताइए मुझे, ऐसा ही होता है ना?
Yes, sir.
तो अब ध्यान से देखिए, तो अब आपको क्या करना है ना, what you have to do is कि भाई आपने पहली चीज पढ़ी, आपको लगा कि यार ये दो पेज तो बहुत सारे हैं या तीन पेज बहुत सारे हैं, और ऐसा भी मन में आया कि यार मैं शायद रिकॉल नहीं, मैं मुझे चीजें याद नहीं आएंगी। फिर अगला थॉट यही आएगा कि मैं एग्जाम में याद आएगा कि नहीं। उसके बाद एक थॉट आएगा एग्जाम में मेरे को याद तो आएगा बट मैं लिख पाऊंगा कि नहीं लिख पाऊंगा। And then you then so many thoughts will come. तो सीधी बात है, जब आपको दो पेज पढ़ के अगर if you are not getting confident, like आपने दो तीन पेज पढ़ लिए और अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, leave the other things aside, आप तीसरा पेज पढ़िए, चौथा पेज पढ़िए, पांचवा पेज पढ़िए, छठवां पेज पढ़िए, और जब आपकी एक रीडिंग कंप्लीट हो जाएगी, when you will complete with your first reading, और उसके बाद हो सकता है दो तीन दिन के बाद आप वो सब्जेक्ट दोबारा लें कि भाई चलो अब मैं सेकंड रीडिंग करता हूं। सेकंड रीडिंग जब आप करेंगे तो you will realise, आपको रियलाइज होगा कि यार ये चीज तो मुझे बन रही है।
ठीक है ठीक है, थोड़ा बहुत नहीं बन रहा है, बट आई एम इंप्रूविंग। मेरी जो हालत है, पहली रीडिंग के टाइम पे मेरी हालत काफी खराब थी, but you know now I have started to improve, चीजें बदल रही हैं। एंड वो एक कॉन्फिडेंस, एक पॉजिटिविटी आपके माइंड में आएगी, ठीक है। एंड देन सेम, मतलब कुल मिला के बात का निचोड़ यही है, बात का क्रक्स यही है कि अगर एक नेगेटिव थॉट आ रहा है तो उस थॉट को सप्रेस करो, उस थॉट को पौधा मत बनने दो, उसको सप्रेस करो और जो तुम कर रहे हो ना करते रहो। याद रखना, जितनी ज्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी, the more you will practice, you know the lesser will be tension. और मैं आपको एक ही चीज बोलता हूं, एक ही चीज बोलता हूं, कभी भी वो इंसान, वो इंसान कभी भी डर के नहीं खेलता जिस इंसान ने नेट प्रैक्टिस बहुत अच्छी की है। और मेरा यकीन है बच्चों, जितना मैं एज अ टीचर जानता हूं कि आप सब लोगों ने नेट प्रैक्टिस बहुत अच्छी की है। आप किसी भी अपने फ्रेंड से बोलो कि यार तुम्हारी Company Law की राइटिंग प्रैक्टिस वाली नोटबुक दिखा दो, किसी भी दोस्त से बोल दो रैंडमली, मैं बोलता हूं किसी भी क्लास के स्टूडेंट को या सेल्फ स्टडी स्टूडेंट को बोल लो कि अपनी Company Law की नोटबुक दिखा दो, जेआईजीएल की नोटबुक दिखा दो, इस सब्जेक्ट की नोटबुक दिखा दो, एंड जस्ट सी आपने जितनी राइटिंग प्रैक्टिस करी है क्या उसने उतनी राइटिंग प्रैक्टिस की है। आप, आपको सेक्शन के साथ चीजें आती हैं। तो जब आपने इतनी ज्यादा नेट प्रैक्टिस की है, when you have done so much of net practice, then why to worry, you know. और अगर मन में ख्याल आता, देखिए अपन इंसान है, इंसान मतलब इंसान का जो मन है आप सबको पता है, इंसान का मन नेगेटिविटी की तरफ जाता ही है। अगर सब कुछ अच्छा हो ना, अगर अपने घर पे like everything is well, everything is great, अपने मन में आता है यार लाइक you know जैसे मेरा ये बैच था last batch, like it was a very good batch, but as a human अब मुझे लगता है कि यार मेरा ग्राफ ऐसा जा रहा है, लेकिन मेरा एक साइड दिल से ये भी आवाज आती है कि यार अब अगला बैच अगर नहीं चला तो मैं क्या करूंगा, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, मेरा वहम मात्र है। तो बिल्कुल नेगेटिविटी आएगी, लेकिन आपको उस नेगेटिविटी को सप्रेस करना है and you have to you know divert your mind towards positivity, you have to keep on doing the actions. आपको वही चीजें कंटिन्यू करनी है जो चीजें आप कर रहे हैं, ठीक है। बाइबल में एक चीज आप सबको पता लिखी है, व्हाट यू हैव लाइक, um, जो चीज आपके पास है वो चीज आपको ज्यादा मिलेगी, what you have more shall be given, ये बाइबल में लिखा हुआ है। तो अगर आपके दिमाग में टेंशन है, अगर आपके दिमाग में नेगेटिविटी है, तो आपको ज्यादा क्या मिलने वाली है? ये मैं नहीं बोल रहा हूं, बाइबल बोल रही है, yes you are going to get negativity.
नेगेटिव।
तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। इस वक्त आप अपने दिमाग में पॉजिटिव थॉट्स बहुत अच्छी तरीके से फिल करें, अच्छे, अच्छी बातें करें, अच्छे लोगों से मिलें, you know, अच्छे फ्रेंड से बात करें, लाइक आई कैन, मतलब आपके जो भी दूसरी एकेडमी के फ्रेंड्स हैं, कोई भी फ्रेंड है, अच्छे लोगों से बात करें और आपकी नेट प्रैक्टिस बहुत अच्छी हुई, सारे बच्चों की नेट प्रैक्टिस अच्छी हुई। तो मुझे, मैं, आ, मेरे साइड से as a teacher I am 100% confident कि you all will score well, आप सब बेहतरीन स्कोर करने वाले हैं जितना मुझे पता है।